Hello friends, welcome to my YouTube channel KL study. Friends, आप सभी को पता है केवीएस के आज से पीआरटी के एग्जाम्स स्टार्ट हो चुके हैं। तो इसमें आपका फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम्स हो चुका है, जो कि आपका इजी टू मॉडरेट रहा। और इसमें आपके टॉपिक के मतलब जितने भी टॉपिक पूछे जाते हैं, जितने भी सब्जेक्ट, उनके कुछ क्वेश्चन मिल चुके हैं। तो हम देख लेते हैं सबसे पहले करंट अफेयर्स और जीके में क्या क्वेश्चन पूछा गया। तो करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है आपका, पहला क्वेश्चन पूछ लिया कि जो तिरपनवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड है जो गोवा में आ, मनाया गया था, तो ये किसे दिया गया है, ठीक है। एक तो ये क्वेश्चन आया आपका किसका, करंट अफेयर्स का। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन पूछा गया कैबिनेट ग्रुप जो एनसीसी है, नेशनल कैडेट कोर, इसकी चौहत्तरवीं एनिवर्सरी कब मनाई गई? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सत्ताईस नवंबर 2022 को, ठीक है। नेक्स्ट पूछ लिया 2021 में सरस्वती सम्मान किसे दिया गया? तो ये 2021 का सरस्वती सम्मान यदि हिंदी की बात करें तो रामदरस मिश्र को ये दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया सिंधु घाटी सभ्यता में कौन सा एक स्थल भारत में नहीं है? तो हमारी जो सिंधु घाटी सभ्यता है उसमें कई स्थलों की खोज की गई, तो उसमें चार ऑप्शन दिए थे। एक ऐसा ऑप्शन था जो हमारे भारत में नहीं पड़ता है, तो उसका राइट आंसर था आपका मोहनजोदड़ो, जो कि आपके पाकिस्तान प्रांत में पड़ता है, ठीक है। तो ये तो पूछे गए आपके करंट अफेयर्स और जी के। इसके बाद हिंदी के देखते हैं। तो हिंदी में सबसे पहले आपके क्या कुछ टॉपिक पूछे गए, तो सबसे पहले तो पर्यायवाची से दो क्वेश्चन पूछे गए। इसके बाद संधि से, विलोम से, संज्ञा सर्वनाम और मुहावरा अलंकार से क्वेश्चन पूछे गए। तो सबसे पहला है आपका पक्षी। पक्षी का पर्यायवाची क्या होती है, आ, क्या होता है, ठीक है। तो ऑप्शन पर डिपेंड रहेगा ही। तो पक्षी के पर्यायवाची होते हैं ध्वज, ध्वज होता है, ठीक है, खग, विहंग, पखेरु, ये सारे पक्षी के पर्यायवाची होते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर सूरज। सूरज का पर्यायवाची क्या होता है? तो सूरज के पर्यायवाची सूर्य, रवि, दिनकर, दिवाकर, ये सारे सूर्य के पर्यायवाची होते हैं। इसके बाद पूछा गया देवेंद्र में कौन सी संधि है? तो देवेंद्र में संधि होती है आपकी गुण संधि। इसे हम कैसे <clears throat> विच्छेद करते हैं? तो देव प्लस इंद्र करके, देव प्लस इंद्र, ठीक है, इस तरह से। नेक्स्ट पूछा गया दीर्घ का विलोम पूछ लिया गया, मतलब विलोम से भी क्वेश्चन बना। संज्ञा सर्वनाम विशेषण से क्वेश्चन पूछे गए, मुहावरे से एक क्वेश्चन पूछा गया और अलंकार से। इसके बाद आपका जो एनसीईआरटी है, जैसे आपकी कविता दे दी गई, जैसे रिमझिम वाला आपने पाठ पढ़ा होगा, कक्षा तीन की पुस्तक है, तो इससे आपका पूछा गया कि ये किस पर आधारित है, ठीक है। इसके बाद आपके देख लेते हैं कंप्यूटर में क्या कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं। कंप्यूटर से करीबन पाँच से छः क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहला आपकी जो मेमोरीज होती हैं, प्राइमरी मेमोरी होती है और एक सेकेंडरी मेमोरी। तो प्राइमरी मेमोरी से क्वेश्चन पूछा गया। इसके बाद आपका फुल फॉर्म पूछा गया, वी डी यू का फुल फॉर्म क्या है, विंडो टेन से क्वेश्चन पूछा गया। इसके बाद M S Word, M S PowerPoint और एम एस एक्सेल जो होता है इससे क्वेश्चन पूछा गया। इसके बाद आपकी जो कंप्यूटर की पीढ़ियाँ होती हैं कि पांच पांच पीढ़ियाँ बताई गई हैं किस में किस कंप्यूटर का विकास हुआ है, तो ये भी यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है।
इसके बाद E V S, E V S में कुछ आपके एन सी ई आर टी और कुछ आपके साइंस से जोड़ करके क्वेश्चन पूछे गए। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया कि ये आपका एन सी ई आर टी का ही क्वेश्चन है, सी टेट पे से चौदह से पंद्रह वर्ष की आयु में कौन सा जानवर समूह को छोड़ देता है, तो इसका राइट आंसर था आपका हाथी, ठीक है। हाथी जो है चौदह से पंद्रह वर्ष की उम्र में समूह को छोड़ देता है। और एक झुंड में कितने हाथी रहते हैं, तो करीबन दस से बारह हाथी रहते हैं, ठीक है। और एक महीने के हाथी का वजन कितना होता है, तो सौ, मतलब दो सौ क्विंटल होता है, सॉरी दो सौ किलोग्राम होता है, दो क्विंटल। और एक बड़ा हाथी एक दिन में कितनी पत्तियाँ खाता है, तो सौ किलोग्राम, ठीक है। तो ये हमने सी टेट में बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है। नेक्स्ट पूछ लिया गया जो शिकारी पौधे हैं जैसे घटपर्णी, यूट्रिकुलेरिया है, ड्रोसेरा है, डायोनीमा है, तो जो शिकारी पौधे हैं वो किन स्थानों पर उगते हैं, यहाँ उगना होगा, वहाँ किस तत्व की कमी होती है, तो ये पूछा गया था। तो जो शिकारी पौधे हैं जहाँ पर नाइट्रोजन की कमी होती है उन स्थानों पर उगते हैं, तो इसका राइट आंसर था नाइट्रोजन। नेक्स्ट पूछ लिया गया कार्बोहाइड्रेट में मुख्य पदार्थ क्या होता है जिससे हमें ऊर्जा प्राप्त होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टार्च, ठीक है। जो हमारा भोजन होता है वो स्टार्च मंड के रूप में संचित होता है। नेक्स्ट पूछ लिया गया चांगपा जनजाति कहाँ पर पाई जाती है, तो जो आपकी चांगपा जनजाति है ये आपकी लद्दाख में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? लद्दाख, जो कि एक माउंटेन एरिया है, ऊबड़ खाबड़ इलाका है। और चांगपा जनजाति जो होती है यह टेंट का निर्माण करती है, अस्थायी निवास, जिसे क्या कहते हैं, रेबो कहते हैं, ठीक है। इसके बाद चांगपा जनजाति जानवरों के लिए जो निवास स्थान बनाती है उसे क्या कहते हैं, लेखा। तो ये आपकी आगामी शिफ्ट में क्वेश्चन बन सकते हैं, तो याद रखिए। नेक्स्ट खरपतवार से क्वेश्चन पूछा गया। अगला पूछा गया संश्लिष्ट और प्राकृतिक रेशे से, ठीक है, कि आपका नायलॉन क्या होता, पॉलीएस्टर क्या होता है, ठीक। इसके बाद फूड पर क्वेश्चन पूछे गए कथन और निष्कर्ष वाले, जैसे एक क्वेश्चन दे दिया कि जो मनुष्य है वो अपना भोजन पेड़ पौधों और जानवरों से प्राप्त करता है, ए, फिर बी दे दिया कुछ और पूछा गया था कि इनमें से कौन सा सही है, क्या ए आर की सही व्याख्या करता है, इस तरीके से, ठीक है। इसके बाद रीजनिंग में कैलेंडर से क्वेश्चन पूछा गया कि जैसे आज शुक्रवार है तो अगले मतलब अप्रैल में कौन सा दिन शुक्रवार पड़ेगा, इस तरीके से। नेक्स्ट सिटिंग अरेंजमेंट से क्वेश्चन पूछा गया, वेन डायग्राम से क्वेश्चन पूछा गया, डाई से आपका क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। नेक्स्ट आपके सीडीपी में एनईपी से करीबन दो से तीन क्वेश्चन और एनईपी का आज फुल फॉर्म पूछा गया, ठीक है। न्यू एजुकेशन में जो पॉलिसी है आपकी दो हज़ार बीस, इससे क्वेश्चन बन रहे हैं। आर टी, एन सी एफ, समावेशी शिक्षा, इससे आपके दो दो तीन तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं। जीन प्याजे, वाइगोत्स्की, थॉर्नडाइक, स्किनर, पावलोव, इनसे आपके क्वेश्चन पूछे गए। एफ एल एन से क्वेश्चन पूछा गया आपका, ठीक है। जो आपका निपुण भारत है, एफ एल एन, संख्यात्मक जो आधारभूत साक्षरता और संख्यात्मकता है, इससे क्वेश्चन पूछा गया। इसके बाद C D P, sorry C D P के बाद में यहाँ पर आपकी ये मैथ रहेगी, ठीक है। क्या होगा, मैथ। मैथ में पैटर्न से दो क्वेश्चन पूछे गए। एक तो आपका गुप्त सीरीज पूछी गई, जैसे एक बटे दो दे दिया, पाँच दे दिया, यहाँ सात दे दिया, और इसको असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में जमाना था। एक तो ये क्वेश्चन और एक आपका सीरीज पूछी गई थी उसको पूर्ण करना था। नेक्स्ट जियोमेट्री से क्वेश्चन पूछे गए, डिविजिबिलिटी रूल्स जो होते हैं आपका उससे विभाजकता के नियम से क्वेश्चन पूछे गए, मेजरमेंट से क्वेश्चन और आपकी जो क्षेत्रमिति आयत वर्ग होते हैं इससे आपका क्वेश्चन पूछा गया है। तो ओवरऑल मिला करके ये आज क्वेश्चन पूछे गए, जितने क्वेश्चन हमें मिले सारे क्वेश्चन यहाँ आपको लेकर के आए हैं। यदि आपको सेशन पसंद आया है तो शेयर जरूर करें। Thank you.